Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा शॉर्ट नंबर 92 है और आज का टॉपिक है Fundamental of Nursing। ये सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे और एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन ये आपके एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। काफ़ी हेल्पफुल डाटा होगा आपके लिए और जहाँ पर ज़रूरत होगी वहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे, वरना क्वेश्चन टू आंसर चलेंगे। ओके, ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के CHO Exams के लिए, ANM GNM staff nurse के एग्जाम्स के लिए, BSc nursing post BSc nursing exams के लिए, UP PCS nursing officer exams के लिए, UP PSC nursing exams, UP CHO, MPCHO, Rajasthan-CHO-Exams के लिए, army nursing, CRPF nursing, PGI nursing, AIIMS nursing, Bihar ANM, Bihar CHO, सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, आसाम, केरला सभी राज्यों के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर आप फर्स्ट पढ़ेंगे फिर आंसर बताएंगे क्या है राइट आंसर इसका। बेहोश रोगी को आँखों की पैडिंग यहाँ पर फिल करना है, रोकने के लिए लगाया जाता है। Eye padding is applied to unconsciousness patient to prevent. जो एक अनकॉन्शियसनेस पर्सन पेशेंट होगा, जो बेहोश होगा, उसकी आंखों में आई पैडिंग की जाती है। ठीक है, आंखों को ढक दिया जाता है। क्या रोकने के लिए ढक दिया जाता है, मतलब ये है क्वेश्चन का। ठीक है, आपसे हो सकता है फिल करने के लिए ना पूछा जाए तो ऐसा पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि बेहोश रोगी को आंखों की पैडिंग क्या रोकने के लिए लगाया जाता है। ठीक है, आई पैडिंग क्यों अप्लाई की जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? ऑप्शन सी कॉर्नियल अल्सर। ठीक है, क्या लिखा है? कॉर्नियल अल्सर हो सकता है, इसलिए ये क्या कहते हैं आई पैडिंग अप्लाई की जाती है। ठीक है, कॉर्नियल अल्सर हो सकता है, जो बेहोश बेहोश रोगी होगा या अनकॉन्शियस पेशेंट होगा, उसकी आंखों को ढक दिया जाता है, आई पैडिंग की जाती है, इसलिए कर दी जाती है कहीं कॉर्नियल अल्सर ना हो जाए। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। प्रयोगशाला का धूमन क्या मारने के लिए किया जाता है? Fumigation of laboratories is done to kill. According to option आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर बताना है। ये एग्जाम्स में पूछा गया है, हम उसी के अकॉर्डिंग से सॉल्व करेंगे, बाद में इसमें डिटेल्स में बात करेंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, फंगस या कवक। ठीक है, ये लिखा है प्रयोगशाला मतलब लेबोरेटरी, लेबोरेटरी को मतलब आप जानते होंगे प्रयोगशाला। यहाँ पर पूछा गया प्रयोगशाला में फ्यूमिगेशन किया जाता है तो क्या मारने के लिए फ्यूमिगेशन किया जाता है, तो वहाँ पर जो किया जाता है वो फंगस किया जाता है। क्या? फंगस को किल करने के लिए। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। लेकिन इसके कई यूजेज होते हैं, various types of the usage होते हैं। यहाँ पर देखें आप अपनी स्क्रीन पर फिर और समझेंगे यहाँ पर। ठीक है, यूजेज क्या क्या है फ्यूमिगेशन के, कहाँ कहाँ किया जाता है। To reduce the microbial agent on the hospital या हॉस्पिटल वॉल, विंडो, विंडो पेन, ठीक है, in operation theatre, laboratories, factories, इन सभी में रेड्यूस करने के लिए किया जाता है। क्या रेड्यूस किया जाता है?
Microbial agent. Microbial agent का मतलब क्या होता है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म। क्या होता है? Micro organism. Micro organism का मतलब क्या होता है? वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, प्रोटोजोआ, ये सभी चीज़ों को क्या किया जाता है? डिस्ट्रॉय किया जाता है, किल किया जाता है, ठीक है, सफोकेटिंग की जाती है, यहाँ पर एक गैस छोड़ी जाती है, ठीक है, उसमें ये किया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन में पूछा गया है और कमीशन के द्वारा जो सही आंसर माना गया है प्रयोगशाला के लिए, उन्होंने पूछा इस तरह से। अब जैसी उनकी मंशा उस हिसाब से हम आपकी बात कर रहे हैं, ठीक है। प्रयोगशाला या लेबोरेटरी में धूमन का मतलब होता है फ्यूमिगेशन, ठीक है। किस लिए किया जाता है? तो फंगस को मारने के लिए स्पेशली किया जाता है। Option A is the right answer. अब अगर यहाँ पर इस तरह ऑप्शन में दिया जाता है, एक बात समझे, जैसे कि यहाँ पर फंगस लिखा जाता है, बैक्टीरिया लिखा जाता है, वायरस लिखा जाता है, यहाँ पर ऑल ऑफ the above होता, क्या होता? ऑल ऑफ the above होता, तब आपके सारे ऑप्शन मतलब ऑल ऑफ the above वाला ऑप्शन सही होता, डी वाला, क्योंकि इन सभी को मारा जाता है फ्यूमिगेशन से, इन सभी को खत्म किया जाता है, डिस्ट्रॉय किया जाता है, किल किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर और पॉइंट समझेंगे। Fumigation, in fumigation process we use formaldehyde gas. Fumigation में जो ज़्यादातर इस्तेमाल होने वाली गैस है वो फॉर्मेल्डिहाइड गैस है, एक तरह की जहरीली गैस के रूप में आती है, फटल गैस मानी जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर फ्यूमिगेशन के लिए फॉर्मेल्डिहाइड गैस भी यूज की जाती है, एच टू ओ टू भी यूज की जाती है और क्लोरीन डाइऑक्साइड गैस भी यूज की जाती है और ओजोन गैस भी यूज की जाती है, ठीक है। ये गैसेज हैं जो यूज की जाती हैं। ओजोन का फुल फॉर्म, सॉरी ओजोन का फार्मूला होता है O three, formaldehyde gas use की जाती है फ्यूमिगेशन के लिए। ओ थ्री मतलब होता है ओजोन गैस यूज की जाती है और एच टू ओ टू का मतलब होता है हाइड्रोजन परऑक्साइड गैस, ठीक है। ये गैसेज इस्तेमाल की जाती है, लेकिन जो ज़्यादातर इस्तेमाल की जाती है वो ये ध्यान रखेंगे आप, क्या फॉर्मेल्डिहाइड गैस यूज की जाती है फ्यूमिगेशन में। ये मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा अगर चार ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है। तो फॉर्मेल्डिहाइड गैस यूज की जाती है फ्यूमिगेशन के लिए हॉस्पिटल वगैरह में, लेबोरेटरी वगैरह में और भी कहीं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे फ्यूमिगेशन से, fumigation is a method of the method of pest control. अगर ऑप्शन में इस तरह आपको कई तरह के दिए जाते हैं ऑप्शन, पेस्ट को कंट्रोल करता है, हाँ पेस्ट का मतलब होता है किसी प्रकार का कोई एनिमल्स या इंसेक्ट जो खाद्य पदार्थों या किसी भी चीज़ को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है, इंसेक्ट वगैरह इसी में इंक्लूड किए जाते हैं। Removal of the harmful micro organism that the completely fills an area with a gaseous pesticide और the fumigants to suffocate suffocate poison the pest within. इसका मतलब ये है कि जब भी इसमें क्या होता है, जो गैस छोड़ी जाती है ना, जो गैस छोड़ी जाती है, जैसे कि मान लो फॉर्मेल्डिहाइड और कहीं कहीं तो फास्फीन गैस वगैरह भी छोड़ी जाती है, तो उससे क्या होता है, जो जो कीड़े मकोड़े या फंगस, बैक्टीरिया, वायरस और भी रोडेंट वगैरह, रोडेंट का मतलब है जैसे कि चूहे वगैरह नहीं होते, चूहे वगैरह और छोटे मोटे और इंसेक्ट होते, उन सभी को सफोकेशन महसूस होता है, दम घुटने लगती है और थोड़ी देर में वो क्या होते हैं, खत्म हो जाते हैं, ठीक है। इसको बहुत ही सावधानी के साथ फ्यूमिगेशन किया जाता है। इसमें एक प्रकार का एक टैंक होता है, आप थोड़ा समझ लें ये होता कैसा है। एक तरह का केतली नुमा टैंक होता है, ठीक है, एक मशीन टाइप होती है, यहाँ पर इसमें टेम्परेचर दिया जाता है, ऐसे किया जाता है और इसी में इसी में क्या होता है, वो फॉर्मेल्डिहाइड गैस को इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। और इसको गर्म करने के बाद इसका स्प्रेइंग की जाती है, ठीक है। चारों तरफ इसमें धुआं धुआं हुआ जाता है, ठीक है, धूमन किया जाता है, मतलब धुआं धुआं हो जाता है, ठीक है। तो जो भी जैसे कि ये बंद जगह में किया जाता है, ठीक है, वो पूरी तरह से कैसा एरिया होगा, क्या ओपन होगा? नहीं। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, वो क्या एयर फ्यूमिगेशन करने के लिए क्या एरिया ओपन होगा? नहीं, ये एरिया पूरी तरह से सील्ड होगा, ये एरिया पूरी तरह से सील्ड होगा। मान लो कि ये ऑपरेशन थिएटर का रूम है, ये एक हॉस्पिटल है, ये हॉस्पिटल के रूम है, ठीक है। तो एक ये रूम है, एक ये रूम, ये ऑपरेशन थिएटर है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, सारे विंडो और जितने भी डोर वगैरह होंगे सारे क्लोज कर दिए जाएंगे, सारे दरवाजे खिड़कियां बंद कर दी जाएंगे, फिर इसमें फ्यूमिगेशन किया जाएगा, ठीक है। जब इसमें फ्यूमिगेशन किया जाएगा तो पूरे कमरे में, पूरे रूम में क्या होगा, धुआं ही धुआं हो जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से फंगस, बैक्टीरिया, वायरल ये सारे क्या होंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। रोडेंट वगैरह और स्मॉल इंसेक्ट वगैरह भी ख़त्म हो जाते हैं फ्यूमिगेशन से। और जितनी देर ये फ्यूमिगेशन किया जाता है उस समय पर किसी का आदान प्रदान होना मतलब नहीं किया जाता। आदान प्रदान का मतलब ये है कि कोई भी व्यक्ति इंटर नहीं करेगा उस रूम में, ना उस कमरे में जाएगा, ठीक है। जहाँ पर भी ये प्रोसेस किया जाता है उस रूम में या उस कमरे में कोई भी बंदा या कोई भी बंदी नहीं जा सकता, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है, फ्यूमिगेशन बंद जगह पे किया जाता है, ओके। ये जैसे घर है तो इसमें बंद जगह पे किया जाएगा और उस समय थोड़े थोड़े समय के लिए मना कर दिया जाता है, ओके। तो उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर आप थ्री पढ़ेंगे फिर आंसर बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। जीभ की सूजन कहलाती है, inflammation of tongue is known as, क्या कहलाती है, क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करिए जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या लिखा है, ग्लोसाइटिस कहलाती है। क्या कहलाती है? ग्लोसाइटिस। जीभ की सूजन, जीभ में जब भी इन्फ्लेमेशन या स्वेलन हो जाता है, स्वेलिंग आ जाती है, उसे ग्लोसाइटिस कहा जाता है। Option C is the right answer. अगर बात करें किसकी वजह से होता है ग्लोसाइटिस, तो ये मोस्टली मोस्टली विटामिन बी टू और बी ट्वेल्व की वजह से होता है। किसकी वजह से? विटामिन बी टू या बी ट्वेल्व की वजह से, या आप समझ सकते हैं बी कम्प्लेक्स विटामिन की कमी से ऐसा होता है। बी कम्प्लेक्स में सारे विटामिन आ जाते हैं, ओके। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सोर हो सकते हैं और स्वेलन हो सकता है, ठीक है, और रेड कलर्ड हो सकता है, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, फूल सकती है, पफी टाइप की आपकी जीभ हो जाएगी, मोटी हो जाएगी, मतलब स्वेलिंग आ जाएगी, फूल सकती है, स्वेजन आ जाएगी, ठीक है, घाव जैसे हो सकते हैं, जीभ आपकी लाल हो सकती है, ठीक है। तो ये किसकी वजह से होता है ऐसा सब? ये सारा होता है रेबोफ्लेविन की वजह से। किसकी वजह से? रेबोफ्लेविन का मतलब होता है विटामिन बी टू और बी ट्वेल्व की वजह से भी ऐसा होता है, ओके। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या है इसका राइट आंसर। नवजात शिशुओं के लिए प्रयुक्त अंतःशिरा प्रवेशनी गेज में आपको बताना है गेज में क्या आकार होगा। क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ें समझ जाएंगे। The size of the intravenous cannula, मतलब आईवी कैनुला के लिए इन गेज में बताना है यूज फॉर the neonates, कौन सा गेज यूज किया जाएगा, कितना गेज यूज किया जाता है। अप्रोप्रिएट आंसर आपको सेलेक्ट करना है।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, कमीशन के द्वारा ये सर्टिफाइड आंसर माना गया है। Option C is the right answer, इसलिए ऑप्शन सी ही हम भी इसे मानेंगे। Option C is the right answer, 24 gauge. Okay, हो सकता है एग्जाम्स में आपको इस तरह लिखा जाए 24 इस तरह करके, या गेज लिखा जाएगा, ठीक है। स्पेलिंग ये मेंशन की गई है, आप देख लें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर आप 5 पढ़ें फिर आंसर बताएं। जो भी राइट आंसर है। प्लेटलेट्स की संख्या में उल्लेखनीय रूप से कमी आती है, platelets count to is decrease markedly in, आपको बताना है दिए गए डिसीजेज में से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Option C dengue fever. Okay, platelets की संख्या में कमी आती है डेंगू फीवर में, ऐसा देखा जाता है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं प्लेटलेट्स को लेकर, ठीक है, इन्हें डिस्कस करते ही नहीं समझते हैं, रिविजन्स भी हो जाएगा आपका। आ, ये लिखा है a normal platelets count range from, ये लिखा है 150 lakh to 450 lakhs platelets per micro litre of blood, ठीक है। पर माइक्रो लीटर्स में 1.5 लाख से 4.5 लाख लिखा है। कितना लिखा है ये? 1.5 लाख से 4.5 लाख के बीच में प्लेटलेट्स पाई जाती है एक नॉर्मल, ठीक है। नॉर्मल जो प्लेटलेट्स की संख्या कहेंगे, ये याद कर लेना, डाटा पूछा जा चुका है एग्जाम्स में, ठीक है। 1.5 लाख से 4.5 लाख प्लेट पाई जाती है, ठीक है, पर माइक्रो लीटर के हिसाब से। कैसा ध्यान रखेंगे? पर माइक्रो, पूरी बॉडी में नहीं, पूरी बॉडी में बहुत ज़्यादा होता है, मतलब ये पर माइक्रो लीटर, ओके। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट लिखा गया है हैविंग मोर देन 450, मतलब 4.5 लाख से platelets is a sorry condition is called, मतलब इसका ये है कि अगर चार साढ़े चार लाख से अगर ज़्यादा हो जाएंगे प्लेटलेट्स तो इस कंडीशन को क्या कहा जाता है? इस कंडीशन को थ्रोम्बोसाइटोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थ्रोम्बोसाइटोसिस। तो आप ये टर्म्स याद रखेंगे जब भी आपकी बॉडी में या कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि साढ़े चार लाख से, या यूं क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम्स में कि नॉर्मल से अधिक प्लेटलेट्स की संख्या के लिए उपयुक्त टर्म है, तो कौन सा टर्म है? थ्रोम्बोसाइटोसिस है। क्या है? थ्रोम्बोसाइटोसिस। नॉर्मल कितना होता है? 1.5 लाख से 4.5 लाख, ये 4.5 लाख लिखा, ठीक है। कभी कभी ऐसा लिखा जाता है 4.5 लाख, ठीक है, हिंदी में लिख दिया लाख, ठीक है, ऐसे करके भी मिल सकता है आपको, ठीक है, तो ध्यान रखना आपको। तो इससे अगर ज़्यादा होगा तो थ्रोम्बोसाइटोसिस टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट आपके लिए, जब 1.5 लाख से कम हो जाएगा, ठीक है, आपके बॉडी में प्लेटलेट्स की संख्या पर माइक्रोलीटर 1.5 लाख से कम हो जाएगी तो इसको थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। CHO exams में पूछा जा चुका है और भी कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है ये टर्म्स की थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। क्वेश्चन कैसे पूछा गया था थोड़ा ध्यान दे, सुन रहे हो ना, देखो कैसे क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम्स में। एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था कि जब आपके बॉडी में प्लेटलेट्स की संख्या सामान्य से कम हो जाती है तो उसे क्या कहा जाता है, तो ऑप्शन ये था थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, और भी इरिथोसाइटोपेनिया, ल्यूकोसाइटोपेनिया, मतलब इस तरह के ऑप्शन मिलते हैं जब भी दिए जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना जब प्लेटलेट्स की कमी होगी तो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहा जाएगा, और प्लेटलेट्स जब ज़्यादा हो जाएंगे सामान्य से तो थ्रोम्बोसाइटोसिस कहा जाता है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे जितने भी पॉइंट थे हमने, सुन रहे हो ना हमारी बातें। ओके, अब जिन लोगों को नोट्स वगैरह परचेज करने हैं वो नीचे व्हाट्सअप नंबर मेंशन किया जाएगा, वो व्हाट्सअप नंबर पे कमेंट करेंगे, मतलब अपना नाम पता लिखकर मेंशन करेंगे और किस एग्जाम्स की तैयारी करें, किस एग्जाम्स के लिए वो नोट्स परचेज करना चाहते हैं। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, एक इमेज बेस्ड वीडियो अभी आएगा, ठीक है। और हाँ, आप लोग कितने वीडियो देखना चाहते हैं एक दिन में, प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं सभी लोग। आ, मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप कितने वीडियो वैसे पसंदीदा एग्जाम्स टाइम या ड्यूरिंग्स वैसे आप कितने वीडियो चाहते हैं कि हाँ आपको कितने वीडियो पर डे के हिसाब से मिले। ओके, ज़रूर हमें आप अपने विचार अपने व्यू ज़रूर देना कमेंट बॉक्स में। चलते हैं, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend. अगर चैनल पे नए सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो भी आपको मिल सके। Thank you, thanks for watching friends.